आप यहीं से कल्पना करके देख लीजिए, कि हम संसार के रूप से भी ठकते नहीं हैं, अगाते नहीं हैं, जबकि उसमें इतना रस नहीं है, और फिर जो रस एक बार तुम कृष्ण का देख गए, एक भून तुमें कृष्ण की मिल गई माराज, फिर तुम बार बार गुंगराली लट पे, घटाएं बारी जाओए, घटाएं बारी जाओए, बाके जादू, भरे दो नयन, सखीरे मेरो राधार मन, बाके जादू भरे दो नयन, सखीरे मेरो राधार मन, चिनले हसके सब का ये मन, सखीरे मेरो राधार मन, सिनले हसके सब का ये मन, सखीरे मेरो राधार मन, पतली कमर किन्तू, अंग हैं गठीले, पतली कमर किन्तू, अंग हैं गठीले, पतली कमर किन्तू, अंग हैं गठीले, अजरों पे अमरित हैं नैना नशीले, अजरों पे अमरित हैं नैना नशीले, बाके नैना नशीले, थोड़ा बच्चपन है, थोड़ा योवन सखीरे मेरो राधार मन, सेनले हसके, समका ये मन, सखीरी मेरो राधार मन, सेनले हसके, अच्छा मैं ये भी बता जो, जे लोग एक बार द्वारा जाने के लिए ड़ते हैं न, क्या रखा, सची बताओं, ड़ते हैं वो, गमजोड दिल के हैं, जानते हैं वो यहां रखा सब कुछ है, कहीं लुट ना जाएं, कहीं बरवाद ना हो जाएं, इसके बरंदा बन नहीं जाते हैं। चिन ले हसके, सब का ये मन, सखीरी मेरो राधार मन, चिन ले हसके, सब का ये मन, सखीरी मेरो राधार मन, फूलों की सोहे गले माला बैजनती, पूलों की सोहे गले माला बैजनती, कामरी आकारी ओरिल पटु का बसनती, बाको पटो का बसनती, बाको पटो का बसनती, बाके पैजनियां, बाके पैजनियां बाजे चरण, सखीरी मेरो राधार मन, बाके पैजनियां बाजे चरण, सखीरी मेरो राधार मन, सिनले हसके सब का ये मन सकीरी मेरो रादार मन सिनले हसके सब का ये मन सकीरी मेरो रादार दिने दिने नवम नवम नंद गोप बालकम इसा है महराज नव कंज लोचन कंज मुख करकंज पद कंजारुनं कंदर्प अगनित अमित चवी नव नील नीरद सुंदरं पटपीत मानहु तडित रुचिचुचि नोमि जनक सुतावरं भजदीन वंदु दिनेश दानव देत्ते वंश निकंदनं शिर मुक्त कुंडल तिलक चार उदारु अंग विवूश नम आजान वूज शर्चापधर संग्राम जित खर्णूश नम शरी राम चंद्र कृपालु वजवन हरन भब भै अईसे कृपालु ऐसे कृपासिंदू ऐसे दियासिंदू प्रवू के शिर्चनारविंदो का आश्य जिसने एक बार ले लिया माराज फिर संसार फिका संसार संदर क्यों लगता है क्योंकि अभी तक आपने उस अलो की करूप को देखा नहीं बस जिसन आप उस प्रित्म को देख लेते हैं फिर संसार फिका लगता है फिर संसार की मदूरता फिकी से लगने लग जाती है क्योंकि मदुराती मदुर अखिलेश्ष्वर बर्मा का दर्शन हो गया उसको देख लिया उस महासागत को देख लिया उपनते हुए उस कुरुणा सिंदु का दर्शन कर लिया बस फिर संसार में रहा रहोगे संसार में लेकिन अब चित वर्ती अनुराग शी कृष्ण के साथ हो गया परवु के साथ हुआ वही अनुराग भरत के अंदर है अर्थ ना धर्म ना काम वरूची कुछ नहीं चाहिए बस निर्वान भी नहीं चाहिए कोई मुक्ष की इच्छा भी नहीं भक्त के अंदर केवल एक रस चाहिए प्रियता में और भरत उसी अब इलाशा को लेकर चला और किसले जा रहा है अपने अपने राम जी को मनाने के लिए भरत चला रहे अपने भाईया को मनाने भरत चला रहे चलते चलते आजान की सीता जितरकुट में बिराजमान है लखर ने देखा एक पेर पर चड़े दूर ध़जा दिखाई दी अबद की इतनी विशाल सेना इतने लोग लखर के मन में भाब के आया भरत आ रहा होगा युद्ध करने के लिए फटा फट भरत आये लखर आये अपने दुनुश्बान उठाया मारा तरकुश्बान दी राम जी ने पूछा तुझे क्या हुआ बोले भईया अब आप भी साब्दान हो जाएगे बोले क्यों भरत आ रहा है युद्ध की निती से आ रहा है राम जी ने का लखर तुम्हें कैसे पता युद्ध करने के लिए आ रहा है मिलने के लिए भी आ सकता है नहीं इतनी बड़ी सेना लेकर जो आ रहा है धोजा है लहरा रही है उसके अंतर मन के अंदर कुछ और नहीं अब लखन जो शब्दों का प्रियों करते है मां के कई की बुद्ध कुटिल थी तो उसके फुद्ध की बुद्ध भी कुटिल है वो इसी भाब को लेकर आ रहा होगा आपके पास युद्ध करने के लिए लेकिन भईया समझ लेजिए सुन लेजिए आज मैं उसके साथ युद्ध करूँगा और हो सका तो मैं बर्द को मार दूँगा यहां तक लखन शब्द कहे राम सेह नहीं कर पाए जब ऐसे शब्द कहे तो बोले अकाश्मनी हुई जग भायो मगन गगन भैवानी लखन बाहू बल बिपुल बखानी ताप प्रताप प्रभाव तुम्हारा को कहे सकय को जान निहारा ए लखन आपके प्रताप को कोन नहीं जनता है आपके समर्था को कोन संसार में नहीं जनता है लेकिन फिर भी उचित अनुचित का विचार किये बिना जो कोई जोश में आकर कोई काम करता है तो पीछे पश्ता नहीं पड़ता है अकाश मानी केकर बंद हो गई राम जी को बड़ा अंतर मन में वेदना होई लखन ने भरत के लिए ऐसे शब्द के लिए राम जी ने का लखन बिना विचार की ऐसे शब्दों का प्रयोक करना आपको शुबा नहीं देता है मैं जानता हूँ मेरे भरत किसलिए आ रहा होगा में इंदर के मन में स्वार्थ हो सकता है बड़े-बड़े देवता के मन में राज सिंगासन की सत्ता को प्रापत करने का मद हो सकता है लेकिन मैं प्रमान देता हूँ मेरे भरत के मन में कोई मद नहीं है कोई मद नहीं है और राम जी ने का लखन क्या तुम राज चाहते हो तो मैं सच कहता हूँ प्रतिक्या करके भरत आएगा, मैं भरत को तुम्हारे सामने कह दूँगा, युध्या का राजा, लखन को बना दिया जाए, लखन जुक गया, नहीं परूँ, मेरी कोई चाराज की नहीं है, मैं तो किवल इसलिए बोलता हूँ, कि भरत पर संदे मत करो, राम जी कहते हैं, आनुचीत चुचित काज किछ हो, ये बिना विचार की ये पुश्तावा है, सोनहू लखान भल, राम जी कह रहे हैं, परमान दिने माराज, किसका भरत का, सोनहू लखान भल, भरत सरीसा, बिदी पर पंच महा, सुना न दीसा, सुनहू लखान भल, भरत सरीसा, बिदी पर पंच महा, सुना न दीसा, भरत हो इना राजमद, बिदी हरी हर पद पाई, कब हू के काजी सिकर नहीं, छीर सिंद बे नसाई, कब हू के काजी सिकर नहीं, छीर सिंद बिन साई, गोपद जल बुड ही घट जोनी, सेहेज छमा बरू छाड है छोनी, तीमर तरून तर निहीं मकु गिलाई, गगाना मगाना मकु मेगही मिलाई, सुन रगु बीरबानी देख भरत परहेत, सकल सराहत रामसो, प्रभु को कृपानिकेत, सकल सराहत रामसो, प्रभु को कृपानिकेत, जोना होत जनम भरत को, अगर इस जगत में भरत का जनम ना होता लखन, जोना होत जग जनम भरत को, सकल धरामा धुर धुर नी धरत को, सकल धरामा धुर नी धरत को, कभी कुल अगम भरत गुन गार था, कभी कुल अगम भरत गुन गार था, को जाने तुम बिन रगुना था, अगर इस दरा धाम भरत का जनम ना होता माराज, तो आज धरम की ध्वजा ना लहराती, इस भारत खंड के अंदर धरम की पता का लहराने वाला मेरा भरत है, मैं प्रमान देता हूँ, स्वपन के अंदर भरत के अंदर राज का मद नहीं हो सकता, इंदर के मन में हो सकता है सूरे अपनी रश्मिया का प्रत्याद कर सकता है जल अपनी शितलता को प्रत्याद कर सकता है लेकिन मेरा भरत कभी धर्म का प्रत्याद में करेंगा कभी कुल यगम भरत गुनेगा था को जानाई तुम बिन रखोना था कभी कुल यग्म भरत गुनगार था को जानई तुम बिनर गुनार था श्री राम जे राम जे जे रामा श्री राम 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 कुटिया के अंदर बैठ गे रहे हैं और कहते चलते चलते निशाद राज ने केवट ने कहा भरत भीया वो सामने जो परबत दिखाई दे रहा है बस उसके छोर के उपर चित्र कूड है वहीं मंदातनिक का पुवित्र जल बहता है उसी के तर्ट पर राजा राम सरकार विराजवान है हम करीब पहुच गए इतनी सुनी वहीं से दंडोती प्रणाम करते वरत चलता है रो रहा है बार-बार मैं काबिल नहीं हूँ राम जी के करीब जाने के लिए जैसे तैसे भरत चला गया और रस्ता भटक गए बन था जंगल था रस्ता भटक गए तो देवताओं ने पुश्बृष्टी करके बरत को रस्ता बटाया बरत आप गलत जा रहे हैं इस मारक से जाईए पुश्बृष्टी हुई अब देवता भी सहाय को रहे है बार-बार जब राम जी के प्रति दिड़ विश्वास होगा तो पुरी सुष्टी आपको सायो करनी शुरू कर देगा बले शुरू में बिरोध हो लेकिन जग जापर कृपा राम की होई जापर किरपा राम जी की होई जापर किरपा घर सब को ही पुष्पपर सारे आप यहां से ओकर जाईगे भर्त आए परबद पर चड़े जैसे चड़े दूर सामने राम जी का आश्रम दिख रहा है कुटिया दिख रही है केवट ने कहा भर्त भाई आप वह सामने दिखी वह राम जी की कुटिया आगे बढ़ इतना देखा आप विचार करो कलपना करो माराज भरत का हिड्ट बिठल हो गया परेम का विकलत प्रभाब बैने लगा रो रो कर भरत ने पुरी हारत कर लिए माराज पर नाम करते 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 कुटिया के जैसे तैसे बाहर तक पोहुचा राम जी बीतर बैठे थे, बस बर्त यहीं तिका के रुक गया, अब यहां से वाज देने लगा, हे रगुनात, हे राम जी श्री राम जे राम, जे जे रामा श्री राम जे राम, जे जे राम, इदर भरत है, उतर राम जी है पेम ए मंदिर बिरे, बरत पयोधिक महीर, मत प्रगटे सुर साथुहित, क्रिपा सिंदुर गुवीर अब अब भरत रुपी प्रेम के सिंदु का, क्रिपा सिंदु राम अब मन्थन शुरू कर रहा है बरत कुटिया के बाहर अभीतर नहीं जाते, बोले प्रभुपापी मैं, अपराधी मैं, आपकी कुटिया तक आने के काबिन नहीं हो अब थोड़ा सा आप बाहर आजाईए, मुझे दीन हिन को सविकार कर दीजिए, गिर पड़ा धर्ती पर भरत, दंडो दिल लेट गया, अब भरत की अवाज राम जी को सुन रही है राम भीतर बैठे, रो रहे हैं, आशु बह रहे हैं, इदर भरत रो रहे हैं, इदर राम रो रहे हैं, राम उठ नहीं रहे हैं बर्त की वाज अहिर्दे को बिगलित करती है और गुनाद पुठ नहीं रहा गा क्यों? किसने नहीं जा रहे हैं? क्योंकि लखन पास खड़े लखन ने जो शब्द कहे थे बर्त के लिए राम चाहते है जब तक लखन ना कहे मैं नहीं जाओंगा क्योंकि देखना चाहते है राम जी क्या भर्त की आवाज सुनकर लखन को वेदना हुई? क्या भर्त की आवाज सुनकर लखन का अंतरमन बदला के नहीं बदला? मैं सुन लेना चाहते हैं भर्त रोते रोते भुकारते हे रगुनाद बाहर आये ना मुझे पापी को एक बार स्विकार कीजिए मुझे दीन हीन को एक बार स्विकार कर लीजिए नाथ मैं आपके दर तक आ चुका हूँ इससे आऊंगा आगे आपकी कुटिया पवित्र हो जाएगी थोड़ा आप बाहर आ जाएए रो रहे हैं बीतर राम रो रहे हैं लखन करीब खड़े थे रोते रोते लखन चर्णों में गिर पड़े जानते राम जी क्यों नहीं जा रहे लखन चर्णों में गिरे महिया हा लखन बस इतना कहा हमारा भरत आया है बस जैसे कहा हमारा भरत आया है अब राम पुत कर दोड़े केहित सप्रेम नाईम हिमा था भरत प्रणाम करत रगुना था केहित सप्रेम नाईम हिमा था भरत प्रणाम करत रगुना था उठे राम सुन प्रेम यजीरा कहु बट कहु निशंग धनु तीरा उठे राम सुन प्रेम यजीरा कहु बट कहु निशंग धनु तीरा बर्बसलिये उठाई उर लाये कृपानिधान भरत राम की मिलनी लख दिसे सब रे आन राम दोड़े मारा अब ध्यान देना राम कैसे दोड़े जैसे लखने का हमारा बरत आया है बस राम बिठ लोगे उठ खड़े हुए और इतनी तेजी से दोड़े राम जी कोई देख नहीं पाया राम कहां से गए किस मारक से दोड़े कैसे दोड़े कोई देख नहीं पाया बस इतना दिखा कि राम बरत गले मिल रहे हैं तो तुलसीदाजी सोचने लगे लोग पूछेंगे आप तो दर्शन करकर के लिखा करते थे क्या आपको पता नहीं राम किस मारक से उकर निकले तो तुलसीदाज ने मारक खोला और मारक मिला तुलसीदाजी को कैसे कि जिस मारक पर राम जी दोड़े हैं वहाँ चार जीजे गिर पड़ी उठे राम सुनी प्रेम अधीरा कहुपट कहून निशंग धनु तीरा जिस मारक से गए भगवान का धनुश गिर गया उस मारक पर पर परवु का तीर गिर गया भगवान का तरकश गिर गया और भगवान का वलकल गिर गया जो उपर पहनते हैं ये चार चीज़ें बहगवान की गिरि egir कौन-कौन सी? बहगवान का धनुष गीरा परवुका तीर गीरा तरकश गीरा और बहगवान का वलकल गीरा अब साथू लोग विचार करते हैं नहीं चार चीज़े क्यों गिरी गिरी या गिराही मने गिरा दी गई किसलिए राम जी विजार किरते हैं जब कोई भक्त मेरी और बढ़ता है वो जितनी चीजों का प्रत्याग करके मेरी और आता है मैं भी उतनी चीजों का प्रत्याग करके उसकी और बढ़ता हूँ आज भर्त ने चार चीजे छोड़ दी मेरे लिए कौन कौन सी अर्थ न धर्म न काम रुची ना चहूं निर्वान चार छोड़ दी अर्थ धर्म काम मोक्ष सब रगुनात के चर्णों में सोपति आप अब मेरा कुछ नहीं सब आपका है तो राम जी ने सोचा भर्त मेरे अब दूसरी बात जान दीजेगा कि ते राम ने धनुष तोड़ा छोड़ दिया बान छोड़ दिया तरकर छोड़ा बुले क्यों बुले दूश्मन से मिलने जा रहे हो तो हत्यार उठाना चाहिए भाई भाई से मिलने जा रहा हो हत्यार छोड़ कर जाना चाहिए महाराज यहां भाईयों का मिलन होगा यहां मधुरुमा का मिलन होगा इसलिए हत्यार के और शिक्ता नहीं है तो संतों ने कहा ठीक है बास समझ आ गई कि परभू ने धनुष दोड़ा छोड़ दिया बान छोड़ दिया, तरको छोड़ दिया पर वलकल वस्तर की क्या वश्क्ता थी? तो संतों ने कहा राम जी ने वलकल छोड़ा जान मुझ कर किसलिए है? कारण था, राम चाहते हैं जब भर्त और मैं मिले जब मेरा भर्त मेरे हिर्दे से लगे तो बीच में वस्तर जैसी दिवार भी ना हो इतना सा वलकल भी ना हो बस दिल से दिल मिल जाए माराज जब हम दोनों माई मिले और राम दोड़े उठे राम सुनी प्रेम अधीरा कहु पट कहु निशंग धन तीरा उठे राम सुनी पेम अधीरा कहु पट कहु निशंग धन तीरा बर्बस लिए उठाई पुर लाए क्रिपानी धान बर्त राम की मिलनी लख बिसरे सब ही अपान बर्त राम की मिलनी लख बिसरे सब ही अपान बोली राजा राम सरकार की भर्त दंडोती लेटे हुए थे जब राम गए करीम माराज यूही नहीं उठ बस गले मिल गए जैसे रगुराजी गए भर्त छोड़ते नहीं चरुनों को निची लेटे हुए निची लेटे हुए राम के भर्त उठो ना भर्त उठते नहीं किसलिए जान दीजेगा किसलिए भर्त नहीं उठ रहे कारण है उठ नहीं रहे या धर्ती नहीं पकड़ लिया थोड़ा विचार कीजेगा उस्ताज क्यों नहीं उठ रहे कारण है भर्त ने अपनी मा का प्रत्या कर दिया और भर्त कहते अब वैदेही मेरी माँ है सीता मेरी माँ है अगर सीता कोन है धर्ती की पुत्री है धर्ती कोन है सीता जी की भी माँ है वैदेही की माँ है तो भर्त की माँ कोन है वैदेही वैदेही की माँ कोन है धर्ती अंबा माने उस रिष्टे में धर्ती भर्त की कौन हो गई नानी होगी माराज और जब भर्त धर्ती पर लेटे हुए है तो धर्ती मा विचार करती है बोले भर्त जैसा लाल दुनिया में कोई नहीं है ये जैसा संत कोई नहीं है इसलिए आज धर्ती का मन भी नहीं करता भरत जब नाती अपनी गोदी में आया तो आज धरती माने सोचा बस भरत को थोड़ी दिर के लिए पकड़ लूँ इसको अपना अलिंगन दे दूँ उसको छोड़ने का मन आज धरती का भी निकरता और राम करीब बैठे हैं भरत को उठाने की कोशिश करते हैं भरत अपने मुख को धरती में दबा कर बैठे हैं उपर मुख नहीं करते पर वो मेरा मुख देखने की काबिल मैं नहीं हूं माराज मेरा मुख मत देखिए मेरे कारण इतना बड़ा अनिस्द हो गया और पिर राम कहते हैं भरत उठो और माराज जिस कदर दोनों मिले हैं न उसका वर्णन बानी नहीं कर सकते हैं जिस कदर पर उने उठा कर भरत को हिर्देस लगाया है जिस तिवर्ता से जिस भाव से भरत और राम आज मिल रहे हैं गोसामी इतना कहते हैं बस बर्वसलिये उठाई उर लाए कृपा निधान बरतराम की मिलनी लखी बिसरे सब ही अपान